अगर मैं बात करूं लास्ट क्लास में मैंने कुछ चीजे डिसकस की थी लास्ट क्लास में तो आप लोग देख लीजेगा जरूर और अब इस क्लास में मैं डिसकस करने वाली हो कि आप लोग अगर कॉंट्रेक्ट बेस पर केवेस में जॉप पाना चाहते हैं तो क्या एलिजबिटी क्राइटेरिया हैं क्या एज क्राइड इरिया है और सेलरी क्या मिले गए आप लोग को तो सारी डिटेल्स हम आज इस क्लास में कंटिन्यू करने वाले हैं So, please give your like feedback and subscribe ज़रूर कर दें, ताकि every class का notification आप लोग को time पर मिल जाए. So, start करेंगे. First of all, यह आप लोग के सामनी official link है, मुझसे और info teaching से जुड़ने के लिए, और जो भी doubts हैं तो आप लोग किसी भी group से जुड़ कर पोच सकते हैं, link आप लोग को description में मिल जाएंगे. उस से related भी सारी बाते मैंने previous वाली class में discuss की हुई है. So, start करेंगे. So, सबसे पहले तो KVS, यानि के केंदरी विद्याले संगठन every year vacancies लेकर आता है, February और March में vacancies लेकर आता है, all over India में, ठीक है? और thousands के around candidates हैं, जो मतलब की हर साल wait करते हैं कि चलो, permanent में ही तो contract पर ही हम अपना continue करते हैं कि experience आप लोगों को मिलेगा और कहीं न कहीं आप कहीं पुछ सीखने के eligible हो पाएंगे, तो वो सारी के सारी चीज़ें एक positive support है contract पर contract जादा time कर नहीं होता कि 5 साल या 10 साल आप लोगों को last एक साल तक का मिलता है contract, आप इसे renew करवा सकते हैं मतलब every year आप लोग इंटर्व्यू देकर आप लोग continue कर सकते हैं contract पर ही पर पर्मनेंट के लिए आप लोगों का अलग प्रोसेस है और जो contract है उसका अलग प्रोसेस है ठीक है तो यह बात भी आप लोग याद रखेंगे और हां अब आगे बढ़त आप लोगों का होना चाहिए और इंग्लिश और हिंदी लैंविज आप लोगों की होनी चाहिए इस बात का भी एक तरीके से गौर रखेंगा मतलब ध्यान रखेंगा अब यहाँ पर देखेंगे सीनर सेकंडरी तो बता दिया है बट इसके साथ कोई डिप्लोमा नहीं बता तो यहाँ पर कि आपकी 12th प्लस टीचिंग डिप्लोमा होना चाहिए टू इयर का हो वो भी चल जाएगा यहाँ ठीक है बी एलेड भी चल जाएगा याद रखेंगे बी एलेड भी चल जाएगा आप लोगों का बीएड भी चल जाएगा यहाँ पर बट सीप्रेट आप लो contract के लिए ठीक है आगे बढ़ेंगे आगे बढ़ने से पहले last point दे रखा है desirable qualification computer knowledge of आप लोगों को basic knowledge computer की होनी चाहिए जो basic चीज़े हैं वो आप लोगों को पता होनी चाहिए आगे बढ़ेंगे TGT में देखिए आप लोगों के पास क्या होने चाहिए एक तरीके से four year का diploma course होता है जो जिसे हम BLED कहते हैं ठीक है BLED है वो भी आप लोगों का चल जाएगा ठीक है और graduation plus BED है आप लोगों की तो TGT में वो भी आप लोगों के चल जाएगी 50% marks के साथ जो मतलब graduation 50% marks मांगता है यहाँ पर eligible माली जाती है या कोई ऐसा course बट यहाँ पर याद रखेंगे डिएड जेबिटी पीटी से यह सब eligible नहीं होते हैं ठीक है वो सिर्फ PRD में है और आप लोगों का paper 1 & 2 कोई भी आपका मतलब eligible हो qualified हो आप दोनों में से तो आप दे सकते हैं TGT ऐसा को issue नहीं है क paper 1 वाले candidates भी TGT दे सकते हैं ठीक है और paper 2 वैसे mandatory या एक तरीके से माना जाता है प्रेफरेंस दी जाती है paper 2 को ही तो इस बाद को भी ध्यान रखेंगे और आप लोगों का computer knowledge है वो आपकी basic knowledge अच्छी होनी चाहिए ठीक है अब यह हमारा PRD हो गया TGT हो गया PGT पर पढ़त whatever तो यह आपका must होना चाहिए 50% marks होने चाहिए आप लोगों के पास इसमें देखिए सबसे important point है कि सिर्फ graduation और post graduation के based पर आप नहीं जा सकते यहां पर आपका post graduation plus B.Ed is a मतलब की mention है यह clear है इस बात के लिए याद रखेंगे mandatory है post graduation plus B.Ed आपकी होनी ही चाहिए seated की कोई value नहीं है seated आपका हो ना हो कोई इसे issue नहीं है चीक है यह दोनों आपके है तो आप eligible है Hindi और English languages आपको अच्छे से आनी चाहिए but last point देखें यहां पर लिखा हुआ है candidate having special B.Ed special B.Ed कौन जी होती है जो special candidates के लिए होती है ना मतलब special students को पढ़ाने के लिए special educator वाली जो B.Ed होती है वो eligible नहीं वानी जाएगे इसके अंदर इस बात को याद रखें नॉर्मल जो B.Ed होता है वो eligible होगा और आपका computer knowledge basic होनी चाहिए इस बात को भी धियान रखेंगे ठीक है अब आगे बढ़ते हैं selection portion क्या है देखे एक selection portion आप लोगो को मैं बता देती हूँ eligible and interested candidates में carry their application form duly marked as the name of applied post in a block letter to the mansion at the address जहां अबर भी आप लोगों को vacancies मिलती है वहाँ पर आप लोगों को एक link दे रखा होगा उस फॉर्म को आप लोगों को प्रिंट करके निकलवाना है वह फॉर्म फिल करना है जैसे for example पटना में vacancies आई थी February में vacancies आई थी पटना में तो link मतलब कि जो किसी भी साइट से जो मैंने last class में साइट बताई थी वहां से आप किसी भी साइट पे जाकर मतलब लिंक दे सकत जाना है और original documents के साथ जाना है with attested documents के साथ भी जाना है मतलब original document की file अलग होगी और जो copy करके आप लोग मतलब की अपनी निकलवाएंगे all documents की photo copy उनको test करके आप लोगों की अलग file होगी तो उसमें आप लोगों का होना चाहिए सब कुछ और passport size recently वाला जो passport size अब होना चाह ठीक है final selection will be decided on the interview only interview आप लोगों का होगा और फिर interview के बाद आप लोगों के पास call आएगा एक दो मेने में और फिर वहां पर आपका selection हो जाता है तो इस बात को ध्यान में रखेंगे ठीक है age criteria age अभी मैं बता देती हूं वैसे मैं clear ही कर देती हूं PRT के लिए age मैं बता देत तक आप लोग कर सकते हैं फिल TGT candidates के लिए है 35 years ठीक है और PGT candidates के लिए है 40 years तो इस बात को याद रखेंगे और इसमें कोई ऐसा इश्व नहीं है तो हां और salary आप लोग देख सकते है salary हाँ पर आप लोगों को दे रखी है कि आप लोगों को जो मिलेगी मतलब कि जो salary मिलेगी PRT में 21,250 है TGT में 26,250 है और PGT में 27,500 है और यह आप लोगों के actual salary होती है इसमें से जो कटता है कटने के बाद आप लोगों की मिलेगी vacancies के according every year देखे vacancies तो निकलती है बट इस बात को ध्यान में रखेंगे कई बार ऐसा हो जाता है कि हम सिर्फ contract पर ही भागते रहते हैं contract का wait आप हर साल मतलब आता रहता है वो तो आपका experience है कि आप experience लेना चाहते है इसले करना चाहते है वो भी करिए बट permanent vacancies आएंगी तो उ उसके लिए तो आप लोगों को continue रखना है यह सारी चीज़ें रखनी है ठीक है तो यह salary था age criteria और बाकि जो आप लोगों के questions हैं तो आप लोगों कमेंट सेक्शन में पोच सकते हैं बाकि मैंने सारी चीज़ें आप लोगों को clear कर दी हैं तो मिलते हैं next class में so give your feedback and positive feedback and support बिल को कि को कि वाइ ट्यान को भीक